हर हर महादेव करॉल शंकर महादेव की जय स्वागत आप लोग का हमारे नए वीडियो में पिछले चार दिनों से हमारे यहाँ पर लाइट नहीं थी बड़ी मुस्किल से यह भाई साहब यहाँ पर आये हैं यहाँ के जो वायर मेन हैं जो लाइट बनाते हैं इलेक्टरिशियन उनको पिछले चार दिन से हमने बहुत फोन किया लेकिन वो लोग आये नहीं फिर यह कोई दूसरे इलेक्टरिशियन है इनको भुलाया तो यह आज आये और आने के बाद देखो हमारा चार दिन बाद लाइट बन गया है जैसे लाइट बना इतनी खुशी हुई देखके कि मैं बता नहीं सकती फिर कुछ भक भी बाबा के टहलते टहलते रेस्टोरेंट तक आये थे लेकिन अभी लाइट ही नहीं थी तो हम क्या इनको देते कुछ हमने इनको दिया नहीं तो ये टहलते टहलते और आगे तक चले गए हमारी लाइट बन गई है इस बात की हमें बहुत जादा खुशी है क्योंकि पिछले चार दिनों से कोई काम नहीं हमने किया हमारा सारा जो बरतन है ऐसे ही जुठाई पड़ा था फिर बहुत सारी घर भी गंदा हो रखा था फिर ये सब चीजे लाइट आनेक बाद हमने टाकी भरा उसके बाद सारा हमने साफ सफाई में हमने पुरा ध्यान दिया फिर भाई बहन भी आये थे हम तीनों एक साथ में थे मौका अच्छा था मेरे पास तो हम तीनों लग के मेहनत करके पुरा घर साफ किया जितना भी सामान था अस्त व्यस सबको विवस्थित किया जितने भी कचरा डश्ट सब इकठा हुआ था सब मैंने हटाए जब लोग आते हैं तो मेरे पास एक मौका रहता है कि हम लोग मिल के कर लेते हैं साफ सफाई तो मेरे परिवार में से हर तीन महीने पे दो महीने पे चार महीने पे बाबा के पास दर्शन के लिए अर्जी लगाने घर वाले आते रहते हैं तो उस वीच में हम लोग मिल के साफ सफाई भी कर लिया करते हैं यह देख सकते हैं अभी भाई बहना हैं तो मेरा तो उतना मन नहीं था लेकिन यह पुल दिलिए आज पूरा हम लोग साफसफाई कर देते हैं पुर जितने भी डिब्बे के अंदर मशाली रखे हैं जितनी भी सारी चीजे सब को अच्छे से पोचेंगे सब अच्छे से रखे तो जब इन लोग का साथ मुझे मिला कि नहीं चलो सपोर्ट कर रहे हैं तो क्यों ना कर लिया जाया तो इसके अंदर जितने भी हमारा रासन रखा हुआ था वो सारा हमने अच्छे से साफसफाई हमने कर लिया है जितने भी कमरे में जाले वाले लगे थे वो हम समने हटा ल जाते हैं जब भी मौका मिलता मेहनत करने कोई कडराता है नहीं तो आते ही लग जाते हैं मेरे संग बाबा की गुरुपुर्णिमा पर आये थे गुरुपुर्णिमा पर आने के बाद उस समय भी हम इडली बना के बेच से तो उसमें भी काफी सपोर्ट किया भाई बेहनों फिर उसके बाद चार दिन तो लाइट होने के वैसे हमने कोई काम ही नहीं कर पाए तो अब लाइट आई है तो पुरा घर की साफ सफाई पुरा बरतन हमने साफ कर लिया है अब जाड़ो पोचा कर रहे हैं और चीजे देखो यह गाम है तो चीजे सब आप टेबल जो देख र काने लेकिन अगर उस से हम अच्छे से मेंटेंड करें अच्छे से रखते हैं तो चीजे अच्छे चलती है अब पूरा सकोड़ेंगे जाड़ो पोचा करके इसको रख देंगे आज तो रहों के पूरा दिन जो हैं पे हमने भोजन लिया फिर वापस हम आ गए तो यह तो नीचे की साफसफाई दोनों रूम हमने अच्छी साफ कर लिया पानी गिरा गिरा की अच्छे से फिर उसके बाद ऊपर भी दो रूम है, जो हम लोड रेंट पर देते हैं, अगर अब दरवार में कभी आते हैं रेंट प प्रवार के संग जो हम समय बिताएं हैं वो कैमरे में कैद होते रहता है और हम आगे चलके देखते हैं तो बड़ी अच्छा लगता है क्योंकि दिन है एक समय हमारा बीद रहा है हम सब छोटे थे बड़े हुए आगे चलके शादी बिया सब बच्चे होंगे बूड़े होंग तो यह जो अच्छी अच्छी सम्रिती है जो बाबा के संग हम जुनने के बाद हमने जो पाया है बहुत अच्छी सम्रिती है बाबा कहते है ना पुरुसार्थ करो कर्म करो आगे फलके चिंता मत करो इश्वत आपको देता ही है तो बाबा की बताया मार के हम चलते हैं अपन बाबा की वज़े से करम भोग समझ में आ गया है तो एक अच्छा इंसान बनना है मेनत कना जीवन में आगे बनना है सारे परिवार जो है बाबा माता ने इस तरह पकड़ के रखा है कि आपको क्या बताएं सब बाबा माता के परती बहुत समर्पी थे बहुत भाव से जुड़े हुए हैं और ऐसी करिपा गुरुदेव की बनी रहे कि लोग ऐसी दरबार से जुड़े रहें और स्वस्त रहें खुद भी स्वस्त रहें और तंत्र में आगे बढ़के लोगों को भी एक राह दिखाएं दर्बार का नाम करें, दर्बार से लोग को जोड़ें, सभी लोग स्वस्त हों यही बाबा कृपा करें, यही इच्छा सब के अंदर बनी रहें तो आज पुरा दिन हमारा साफ सफाई में जाएगा, कल से हमारा इडली फिर से मिलना सुरू हो जाएगा आप लोग दर्बार आते हैं ना, तो दर्बार आने के बाद, दर्बार में सारी आप जो प्रोसेस करिए, मेरा वीडियो, मेरे रिल्स नीव लॉग विद माही चंद मैंने डाला हुआ है, तो सारे वीडियो आप देख लीजे, दर्बार आते हो ना, तो सुबह साड़े आठ आठ बजे हमारा इडली का स्टॉल लग जाता है, 11 बज तक रखते हैं हम लोग, तो आप वहाँ पर इडली खा सकते हैं, और साम को वही साड़े पांच या छे बजे तक हमारा इडली का जो स्टॉल है, दर्बार के अंदर ही, पहले हम बाहर लगाते थे, लेकिन बापा मात गुर्देव बहुत प्रेम करते हैं, उनकी बड़ी कृपा है, उनकी बहुत दया मया करोणा है हमारे उपर कि हमें दर्बार के अंदर अपनी गोध में उन्होंने जगए दिया है, जहां हम अपना इडली का स्टॉल बेचते हैं, और चार पैसे हम कमाते हैं, और दीरे दीर के अंदर ही इडली का स्टॉल लगाने को दे दिया है, तो हम वहां पर ही इडली बेचते हैं, तो आप सभी का स्वागत है, आईए हमारे हाथ की इडली जरूर खाईए, मुझे पूरा यकीन है, पूरा भरोसा है कि आप अगर एक बार हाथ की इडली खा लोगे, तो आप ब देख सकते हो, पूरा अंदर का जितना भी सामान था ना, शटर के अंदर, गैस जोला सब बाहर रखके, और जितना भी मसाले का डिबाए पर था, उसको सब बाहर करके, साफ करके, अब देरे-देरे हम लोग रख रहे हैं, अच्छे से, अब ये साफ होने के बाद ना, बुद गर्मी होती है, अगर आप मुंबई, गुजराद, इस अब जगह से हैं ना, तो कानपुर की गर्मी आपको सहन नहीं होगी, और हाँ, यहां की ठंडी भी आपको सहन नहीं होगी, ये दोनों समय, अगर आप दरबार आते हैं, तो जनवरी का महीना जो है ना, आप मत ठंडी में, बहुत ठंडी लगती है, और अगर आप गर्मी के मौसम में आते हैं, तो ये जो जुन जुलाई होता है ना, ये अहसानिया होता है, इसमें आप भी आपको बरदास नहीं होगी, यहां की गर्मी, तो इसमें भी आप अपने घर पे रहें, तो जादा बहतर है, तो मेरा वीडियो कैसा लगता है, कैसा क्या लगे, मुझे पता आपको अच्छा ही लगता, तबी तो इतना आखरी तक आप लोग देख रहे हो, तो अच्छी लगी है, तो शेर करिए, मुझे पता है, इतना कुछ खास नहीं है, लेकिन फिर भी आप लोग शेर करिए, मैंने युटूब पे काम किया है, मुझे यहां से पैसे भी मीले है, तो मुझे इससा लगता है, क्यों यूटूब पे कंटीनू रहूं, और कंटीनू रहने के लिए पता इसना पूरा-का दीन जाता है, लेकिन मुझे इतना समय नहीं है, कि मैं इसमें समय दाओ, इतनी देखोगे शेयर करोगे तो ठीक है तो शेयर करिए करिए ठीक है जुड़े रहिए आप लोग को जैसे वीडियो चाहिए वैसा पताईए तो मिलते नए वीडियो में आप सबी से हर हर